Hello everyone, welcome to my channel Suman's Primary Maths Classes. हम कर रहे हैं Unit 5 Decimals. इसमें हमने last time पेखिया था Decimal and Whole Number Part. आज हम इसमें करेंगे Easy Way To Convert Fractions To Decimals पेले हम इसको Quotient की Help से Understand करेंगे Let us take a number 67 by 100 यहाँ पर हम सबसे पहले Observe करेंगे Denominator को चेक करेंगे इसमें कितनी 0 है 2 0 है तो 2 0 है तो हम क्या करेंगे Point के बाद 2 digits रखेंगे Point के बाद क्या रखेंगे 2 digits 67 यहाँ 2 digits से तो हमने इनको क्या किया Point के बाद हमने 2 digits shift कर दिया और यहाँ पर जितना भी था हमारे पास आगया Point 0 One more example we will take here अगर मेरे पास है 375 by 100 अगर मुझे इसको decimal में convert करना है तो कैसे करेंगे इसमें कहा है denominator में 2 0 हैं तो हमने क्या करना है इसमें 2 digits को लिखके इससे पहले क्या लिखेंगे हम इसके Point Put कर दिया हमने यहाँ पर इसके Left side Point Put कर दिया और हमने इनको क्या कर दिया Right side Shift कर दिया So अब यहाँ पर क्या रहे गया 3 3.75 We can write it Like this इसमें कैसे किया है हमने इसको हम steps की form में करेंगे Step 1 First of all हम करेंगे Denominator को check C Denominator It is 100 Number of zeros Count की हमने हाँ पर कितने है 2 Number of zeros जितने number of zeros है उसकी coding हमने उसको Shift कर दिया Step 2 में क्या किया था हमने Enumerator Count 2 zeros ही तो 2 digit को Count करेंग Count 2 digits From the right हमने right side से 2 digit काउंट की और हमने क्या किया था From the Right And हमने क्या किया उसकी left पर हमने point को put किया था Move towards left And move towards लेफ्ट Then Put Put Point 3 digits भी होंगी तो भी हमने पास यही प्रोसेस हो का हम दिनोमिनेटर को चेक करेंगे उसमें number of zeros चेक करेंगे Then we will do Like 34 है मेरे पास 34 by 1000 First of all हमने क्या करना है हमने Denominator को चेक करना है Denominator हम मेरे पास से 1000 इसमें number of zeros कितनी है 3 3 number of zeros अगर मेरे पास 3 number of zeros है तो यहां से हमने right side से हमने इन वो count करना शुकर देना हम 1, 2 2 यहां मेरे पास तो इससे पहले हम क्या कर लेंगे 0 और लगा देंगे यह होगा 34 रहा 0 लगाने से फिर हम इससे left क्या कर देंगे Point put कर देंगे और यहां पर देंगे 0 It is written as 0.034 One more question we will do here Question number 2 72 2 divided by 100 मेरे पास यह है इसमें हमने इसको fraction को decimal में करना है तो 2 zeros है 2 point के बाद मेरे पास कितने हैंगी 2 digits तो यह हमारे पास हमने count की यहां से राइट से तो यह इन दो डिजित हमने लिखी और point put किया और फिर हमने 0 put कर गया इसमें और कुछ डिजित नहीं है तो One more question we will do here Question number 3 मेरे पास नमबर है 72,983 divided by 1000 यह नमबर है 983 यह मेरे पास whole part है नमबर का whole part और यह मेरे पास है decimal part That's all for today Thank you so much for watching my videos ऐसे ही मेरे वीडियो को like and subscribe करते रहेगा Thank you Have a nice day